नमस्कार जी मैं फटे सिंग डॉक्टर सुमिता सुफद हॉस्पिटल से आज फिर आपके सामने डॉक्टर सुमिता सुफद जी का एक और सक्सेस्फुल केश लेकर आया हूँ मेरे साथ बेठे हैं जी इनका नाम है अनिल जी और इनकी वाइफ का नाम है सचिना और यह कांगड़ा हिमाचल परदेश से बिलॉँग करते हैं इनकी शादी को 7 साल का time हो गया था लेकिन इनके कोई भी बच्चा नहीं था इन 7 सालों में इन्होंने काफी medicines अगरा ली काफी doctor को concerned किया लेकिन कहीं से भी जो इनकी wife को pregnancy नहीं हो रही थी इन 7 सालों में जो इन्होंने पैसा लगाया treatment पर medicine पर doctor से concerned करने के लिए वो सारा इनका वेस्ट केया उसके बाद जब ये निराश होके घर बैट गए थे तो इनके एक फ्रेंड ने जिनके डॉक्टर सुमिता सोफद से पहले बेबी कंसीव हुआ था उसने इनको गाइड किया कि आप एक बार डॉक्टर सुमिता सोफद के पास जरूर होके आओ वहा जिन एक को देखके हस्बन वाइफ दोनों ने डिसाइड किया कि हम एक बार डॉक्टर सुमिता सोफद के पास पी जाके आते हैं तो ये डॉक्टर सुमिता सोफद हास्पिडल में आए जहां डॉक्टर सुमिता जी ने इनका इलाज करना शुरू किया कंसल्ड करके इनके ट treatment है जो pregnancy है वो एकसी treatment के जरीए हो सकती है फिर डॉक्टर सुमिता ने इनका test to baby एकसी के जरीए इलाज किया जो की सफल रहा इनका इलाज दो से तीन महीने तक चलता रहा दो से तीन महीने के बाद जब इनकी pregnancy की जो report है हमने test किया वो positive आया और अब इनकी wife को दो महीने की pregnancy है पेशन बिलकुल ठीक है आज ये test की reports लेके आये हैं वो भी बिलकुल ठीक आये हैं और अपनी तरफ से ये अपने परिवार की तरफ से डॉक्टर सुमिता जी का thanks करते हैं और सबी patients जो घर बैठे हैं जो निराश होके बैठे हैं कि किसी के शादी को 5 साल हो गए हैं 10 साल हो गए हैं 12 साल हो गए हैं वो निराश होके घर बैठे हैं मैं उनसे भी यही कमूँगा कि एक बार आप Dr. सुमिता सुफत hospital में जरूर आओ आपको यहां से बिलकुल result मिलेगा अच्छा result मिलेगा एक बार Dr. सुमिता सुफत में जरूर विजिट करो धन्यवादी